प्रयाग राज में यमुना नदी के किनारे मंकामेश्वर मंदिर स्थित है जहां पर भगवान शिव अपने रुविद रूपों में विराजमान है। मान्यता है कि मंकामेश्वर मंदिर पर मन से मांगी गई सभी मुराद पूरी होती है। सकन पुरान और प्रयाग महत्ग अनुसार अक्षेवट के पश्चिम में पिशाच मोचन मंदिर के पास यमुना के किनारे भगवान मंग कामेश्वर का तीरत है जिन्हीं शिव का परियाय माना जाता है धार्मिक मान्यता है कि जहां शिव होते हैं वहां कामेश्वरी होती है अर्थात पार्वती का भी वास होता है इसलिए यहां भेरो यक्ष किन्न आदी भी विराजमान है कामेश्वर और कामेश्वरी का तीरत होने के साथ ही श्री विद्या की तांत्रिक साधना की दिष्टी से यह बेहद महत्व पूर्ण है मान्यता है कि यहां दर्शन पूजन जला भिशेक करने से श्रद्धालू की हर मनोकामना पूर्ण होती है इस मंदिर का पुरानों में भी उल्लेख मिलता है साल भर यहाँ पर शिव के दर्शन पूजन को श्रद्धालूओं की भीर रहती है सावन मास में तो यहाँ पर भारी भीर उमरती है जिनमें शहर के साथ दूर दराज से भी भारी संख्या में शिव भग जलाभिशेक को आते हैं मंकामिश्वर मंदिर के परिसर में रिन मुक्तेश्वर और सिध्धेश्वर महादेव का अद्भुत शिवलिंग स्थापित है यहाँ हनुमान जी महाराज दक्षन मुखी होकर विराजमान है सावन के पवित्र माह में यहाँ हर दिन हजारों श्रद्धालूओं का ताता होता है विशेशकर सोमवार प्रदोश और भगवान शिव पार्वती की आराधना वाले विशेश दिनों पर यहाँ भारी भीर उमरती है शिव के दर्शन पूजन के लिए वैसे तो यहाँ पर रोज शिव भगतों की भीर आती है लेकिन सावन माह में श्रद्धालूओं की संख्या में खासा बढ़ोतरी हो जाती है सावन के सोमबार प्रदोश और खास तिथियों वर शिवरातरी पर तो यहाँ तिल रखने तक की जगह नहीं मिलती है भोश से ही शिव का जलाभी शेक करने के लिए भगतों की भारी भीर जुद जाती है